श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं आप सभी के लिए पुराणों, धार्मिक ग्रंथों और संतों की वाणी के तथ्यों के आधार पर संक्षिप्त रूप में ज्ञान लाने का प्रयास करती हूँ, ताकि आप सभी का बहुमूल्य समय बच सके। हिंदू पंचांग के अनुसार मार्गशीर्ष माह की शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को विवाह पंचमी का पर्व मनाया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान श्री राम और माता सीता का विवाह हुआ था, इसलिए विवाह पंचमी को श्री राम और माता सीता की शादी की सालगिरह के रूप में मनाया जाता है। मान्यता है कि आपकी कितनी भी ग्रहों की स्थितियां अच्छी होने के बावजूद आपको इस दिन विवाह नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस दिन विवाह करने से सीता माता का वैवाहिक जीवन दुखों से भरा हुआ था, इसलिए विवाह के हिसाब से इस दिन को अशुभ माना जाता है। राम मंदिर में यह दिन बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है और अयोध्या में तो इस दिन एक अलग ही खास छटा देखने को मिलती है। इस दिन विवाह अर्चन को दूर करने के लिए और मन चाहा वर पाने के लिए इस उद्देश्य से पूजा अर्चना की जाती है, लेकिन ये तिथि विवाह के लिए बिल्कुल भी उपयुक्त नहीं है। इसका कारण है राम सीता के विवाह के बाद का उनका कष्ट भरा जीवन। चौदह साल वनवास के बाद भी सीता माता को अग्नि परीक्षा से गुजरना पड़ा। भगवान राम ने गर्भवती माता सीता का परित्याग किया और उसके बाद का संपूर्ण जीवन माता सीता को लव और कुश के साथ वन में बिताना पड़ा। अब जानिए कि इस दिन क्या आपको उपाय करना चाहिए ताकि आपको मनचाहा वर प्राप्त हो और विवाह में जो भी अड़चने आ रही हैं वो दूर हो सके। इससे पहले अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को, मेरे इस प्रयास को आप subscribe कर दीजिए, पास वाली बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको मेरे रोज़ आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। और हाँ, आप मेरी पुरानी वीडियोस भी देख सकते हैं। तो आप ध्यान से सुने, इस दिन आपको करना क्या है। आप सुबह उठकर स्नान आदि कर ले, ठीक है। उसके बाद राम और सीता की मूर्ति को एक चौकी पर स्थापित करें। चौकी पर स्थापित करने से पहले आप उस पर एक लाल कपड़ा जरूर बिछा दें। इसके बाद भगवान राम को आप पीले वस्त्र और माता सीता को लाल वस्त्र अर्पित करें और इसके बाद पूजा अर्चना करते हुए इस मंत्र का आप 108 बार जाप करें। ध्यान से सुनिए, ओम जानकी वल्लभाय नमः। इसके बाद आप राम और सीता का गठबंधन करें और उनकी आरती करें और इस गठबंधन वाले लाल कपड़े को आप हमेशा अपने पास संभाल कर रखें। इससे आपके विवाह संबंधी जो भी कष्ट हैं वो तुरंत ही दूर हो जाएंगे, ठीक है। बस इतना ही आपको करना है। तो ये थी मेरी एक छोटी सी वीडियो। अगर आपको पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें। इस मेरे चैनल को, एक प्रयास को आप subscribe करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।